शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें इस फिल्म के सभी पात्र काल्पनिक हैं और किसी भी समुदाय या व्यक्ति, मृत या जीविद, किसी भी समानता के साथ कोई समानता नहीं है यदि कोई हो तो अंजाने में विशुद रूप से संयोग है झाल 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 कि अंजाने में बच्पन से सुना है सम्विधान में भी लिखा है कि भारत एक धर्म निर्पेक्ष राष्ट है और मैं इसी राष्ट का एक शहर हूँ जिसका नाम कभी महबत नगर हुआ करता था और महबत नगर में हर मजहब के और हर फिक्रे के लोग प्यार महबत से मिल चुल कर रहा करते थे वो लोग सिर्फ एक ही धर्म जानते थे इंसानियत और देश प्रेम भाई चारा इतना गहरा था कि शिवालयों की घंटियों में अजान सुनाई देती और इबादत गाहों में आरती की नाद लेकिन बदलती दौर बदलती सियासत और सिमटती इंसानियत की वज़े से महबत का नगर अब सिर्फ मुझफर नगर रह गया और फिर एक दिन कुछ ऐसा हुआ अरे यो क्या कर रहे भाई अरे का लेके जारे मुझे अरे चोड़ा चोड़ा मुझे अरे यह लोग मुझे यहां से क्यों लेके आ गए बेर्णवाद जैसे लेकाते पुपा लग गया तुम्हारा है मुझे कोई भूल हो गई है क्या भूल नहीं करतूत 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 और ऐसे करतूत पर तो गोली से उड़ा दें स्वीट मैं पता नहीं तुझे यह आवा करतूत देख अब जटते फैसला कर ले अंगुठा लावे है यह दू तेरा सर इस कोल्लू में अगर यह जबीन मैंने तुम्हारे नाम कर दी तो हम ल तुन ने लिये नहीं वैसे भी साल दो साल बारिस ना हुई तू फास्चिक आगे मरेगा या गोली मार लेगा लेकिन मैं इसमें दसकत नहीं करूँगा अबे हो किर्शी दर्शन तजे यहां एड़प लगवाने लाएं क्या अब सब्सक्राइब कर ले तेरा ही इंतजाम कर रहा हूं अब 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 बस्वी कर वेटा इसा ऐसे पीटता रहेगा और इसकी साज निकल गई तो फिर क्या कर लेंगे हम भीम सिंका तुट्ता है यह आत पर तोड़ने से ना मानने गा जिसके घर पे जवान लॉंडिया बैटी हो उसे ऐ हाशा हमेशा ठालाओ कपड़े फार दो रेप कर दो भाई जट से लेके आना ट्रेक्टर पर बिठा के रुक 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 बगवान के लिए रुक जाओ मैं तुम्हारे के हाँ चोड़ता हूं तुम्हारे पहर पढ़ता हूं अब तो इने तेरे दस्तकत ही रोप सकते हैं मो कर दोड़ता हैं मोजारे को कर दोड़ता हैं मुझे रोप चाहे हां तो एी मैं है को कर दो चEMA कर दोड़ता हैं मैं हुआ हैं पिछ दो आई पिछ दो अधर आई पिछ दो इस अधर आए आए पिछ आटो ना आए बहुत बुरा हुआ भाई यह है बहुत भला आदमी था महुन लाज मेरी बहुत विज्जत करता था पर यह हुआ तो हुआ कैसे यह तो तुझे ही पता होगा है मैं जोच्छी हूँ या मैं फिरिष्टा हूं मतलब क्या है तुम्हारा कहने का क्या कहना चापते हो तुझे मोहनलाल की जमीन चाहिए थी ना अच्छा ऐसे तो पाकिस्तान को कश्मीर च बता दूँ छे महिन ने पहले ही मोहनलाल बचारा मुझे अपनी जमीन दे चुका कागजात दिखाओं परधान है आप गाओं के जिम्मेदारी बनती है आपकी कुछ अरे ऐसे कैसे कोई भी आत्मत्या कर लेगा गाओं में यह हाथी वाले दांत हमें मत दिखाईयों जोदा इतना ही पता है तो अपनी उकात मेरे के बात कर नहीं ते परदान गिरी निकानने मुझा देड़नी लगेगी मझे पुलिस का काम है पुलिस अपने आप नमता लेगी पुलिस भी तो आपकी ही जेव में रहती है जोदा सिंग जी हमारी जेव की तरफ जहांकने की कोशिश मत करो भी हम सिंग जी हमारे पास तो और भी बहुत लंबी लंबी जेव हैं चलिए पीचे अटिये चलिए वरना आप जानते हैं स्याना कव्वा कहां बैठता है क्या ब परधान बात यहीं करता है कि पुलिस मेरी जेम में रखी अब सोच ले तु तू मेरी जेम में पड़ा है जी हाँ पुलिस को एतना बड़ा थाड़ा चोटा बढ़ रहा है क्यों किसी के जैम में रहेगी आप भी परधान होके ऐसी बाते करो के तो बावाले क्या खाक इज् प्रोग दिखना रहा है जगिंग चल रही है अरे जहां यह जोधा सभाप का ट्रक है जाने दो चलो चलो आगे बढ़ो कि अरे समझाइए सर इस पागल को जोधा सिंके ट्रक को रोक रहा है अरे नहीं नहीं वर्दी पहनी है चमक तो मारेगी फोड़ी महली होने दे अपने अपनायन पर आजाएगा को दिखना है सर सही का जारे इसे दिखा अपने वर्दे के चावाग रोक रोक तुद्धे देखने रहा है चेकिंग चल रही है किस बात की चेकिंग चल रही है अब तेरे को भी बोलना पड़ेगा किस बात की चेकिंग जानता नहीं है क्या मुझे तो अमिताब बच्चन है जो तुझे जानू मैं अमिताब बच्चन तो नहीं हो लेकिन तू चुलबुल पांडे बनने की कोशी ज़रूर कर रहा है क्या बात है क्या मुगदमा चला रख्या है सर मैं सिर्विस से पूछ रहा हूं कि किस बात की चेकिंग चल रही है दरासल में हां के प्रदान भीम सिंग जी का बेटाओं तो सलूट करूं तजे या तरी आरती उतारूं और तेरा बाब प्राइम मिनिस्टर है है सबर से साम तक बहुत देखें ऐसे पर्धान बर्धान चल लाइसन तिखा अ कि आपने ट्यूटी पे शराप पी रखिये है मैंने तो चाय बोली थी यह दारू ले आया क्या करूं पीनी पड़ी क्यों सस्पेंड करवाएगा है लाइसन दिखा हला कल चाहिए लेक्स दिखाते हैं तो ये जो दिया था है मेरि शादी का काट था क्या तुण देखा इसने कुछ दिखा रूद लाइसंस भी न हाए तो आटि के पेपर दिखाते हैं लाइसन्स भी न आए गाटि के और जाट भीना है आध रधान दिल्धिम्ळ जुन आ canopy क और उपर से पुलिस को कानून जाड़ रहा है अरे आदव इसकी गाड़ी जप्स कर ले जी आज इसको घर पाइदल जाने दो कि अज़ तुने अन्ड्यूटी इंस्पेक्टर पे हाथ अधाया मैंने अधाया उठाया उठाया क्या कि मैं चाहूं तो अन्ड्यूटी शराप पिने पर आपकी वर्दी भी उतरवा सकता हूं लेकिन क्या है ना हमारे मुझफवर नगर में कुट्टों के पेट पे लातनी मारी जाती सर यह कुछ ज्यादा ही कानून जाने है कानून तो जाने हैं पर यह न जाने है कि इसका अंजाम क्या होगा कि देख में तेरे लिए क्या लाया या इप बाउजी नमस्ते आजा जीता रहा है बहुत देर लगा दी आने में अरे बाउजी आपको पता तो है रस्ते इतने तेड़े मेले हैं ना ताइम लग या अरे बेटा छोड़िये सब बैठ यह क्या हो गया तुझे दिल्ली में ठीक से खाना पिना नहीं खाता था तो देखो तो कितना दुबला पतला हो गया है तो जब गया था तो कौन सा दारा सिंग था यह यह ना आप है ना हमारे मां बेटे के बीच में कुछ अर्डी से हाथ मुदो ले मैं तेरे लिए देशीगी के घरमा घरम पराठे बनाती हूं सची बहुत बुक लग रही है चलो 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 अंदर चलते हैं और बेटा कैसा चल रहा है तेरा वो शूटिंग का कोर्स बस बाओ जी वो 500 मीटर रेंज का कोर्स तो कंप्लीट हो गया है अब तीन मेने बाद नैशनल से उसी की चैंपियंशिप की तैयारी कर रहा हूं क्योंकि पार्टिसिपेट करने वाला हूं अब यहां आ गया तो तो अब मैं चाहूं कि आने वाले ओलम्पिक में तु भी निसानने बाजी का चैंपियन बने और अपने गाओं का अपने देश का नाम रॉशन करें यह गर्दन हिलाने से काम नी चलेगा जी तोड मैनत भी करनी पड़ती है करूंगा ना बावजी बिल्कुल करूंगा अब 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 यहां कहां गाया वह यार भाई जान पंप टीक करा रहे थे और यह कुछ और हाँ अब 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 अरे देव जी बाओ जी यह दूर बीन को आख़्ों पर लगागे क्या देख रहा है बाई नहीं नहीं वह फसल देख रहा था पकर तयार हो गई है ऐसे समय में फसल को संभाल के रखना बहुत जरूरी है सिर्फ संभाल संभाल लियो कटाई की मत सोच लियो अब जी बाओ जी अमा वसीम मिया एक बात बताओ याद अपने गाउं में ढंकी बस सुवीदा तो है ना फिर यह मेट्रो कब से चलने लगी अरे ट्रैक में लड़कियां आपका हूमर भी गजब का देव भाई यह मेट्रो ना है तो यह तो सरकार की योजना है अच्छा मतलब सरकार भी अब दिल लगी पर उतर आई है ना ना यह तो यूपी पुलिस में लेडिस की भरती चल रही अच्छा अच्छा उसी की प्रैक्टिस चल रही होगी बस तो काम कर चल साथ में चल मेरे अंधा है दिखाई नहीं देता लगता है इसको सुनाई भी नहीं देता है ना जी क्या है ना के जब से इनको देखा है ना दिखाई देता ना सुनाई देता है पट्टमीज हमारे पिछी पीछी ग्यों आ रहे हैं आ जी आप लोग मेरे आग आगे चल रहे हो अच्छा जादा स्मार्ट बनने की जरुरत ना है छुड़ो यार जाओ ना लेडीज फर लेकिन प्यारते आप मुझे देव बुला सकती हो देव भाईशयार में रते हैं मोरे गाउं में पहले से ही इतने मवाली पड़े हैं इसकी ही कमी थी ओजी मवाली नहीं मैं ग्रेजएट हूं ग्रेजएट इट्टा में पूरे 10,000 रुपे दे के पास हूँ मैं तभी तो इतन अच्छा गाउं का नाम क्या है गाउं मोरना अच्छा पिताजी का नाम क्या है रफीक अहां सारा इसे कुछ मत बताना वहाँ चाला गए यह तो कोई अनपर भी बता देगा इसमें पड़े लिखे वाली क्या बात हो गई एक काम कर अपना फोन नंबर बता अंग्रीजी में 978-700-483 क्या बात है तु तु चल सारा चल अवे नंबर लिख लो फटाबट भूल जाओंगा मैं 978-7 क्यो नंबर दिया उसे अब तुझे न भार बार फोन करके परिशान करता रेगा आंदा इस बत्तमी से बात करने के कोई ज़ुरत नी है और क्या ज़ुरत थी उससे बा हेलो डालिंग पहचाना है हेलो अरे ताव घलती होगी रखराओ रखराओ फोन पंगड़ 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 ये कुंसी बाशा बोल रहा था अच्छा शेप गई मुझे ठीक है अब आएगा मजा देखते ही तुमको मैं फिदा हो गया अपनी जिन्दगी से मैं जुदा हो गया देखते ही तुमको मैं फिदा हो गया अपनी ही जिन्दगी से मैं जुदा हो गया ती कितनी खुबसूरत वो घड़ी जब तुमसे मेरी आखें ती लड़ी देखते ही तुमको मैं फिदा हो गया अपनी ही जिन्दगी से मैं जुदा हो गया आता नहीं मज़ा अब जीने में प्यार की लड़ है जो सीने में आता नहीं मज़ा अब जीने में प्यार की लड़ है जो सीने में ना जाने दिल को मेरे ये क्या हो गया ना जाने दिल को मेरे ये क्या हो गया देखते ही तुमको मैं फिदा हो गया अपनी ही जिन्दगी से मैं जुदा हो गया देखते ही तुमको मैं फिदा हो गया अपनी ही जिन्दगी से मैं जुदा हो गया तुमको नहीं पता क्या हाल है मेरा रो रो के दिल धड़कता है मेरा तुमको नहीं पता क्या हाल है मेरा रो रो के दिल धड़कता है मेरा लगता है सा मुझ को प्यार हो गया लगता है सा मुझ को प्यार हो गया देखते ही तुमको मैं फिदा हो गया अपनी ही जिन्दगी से मैं जुदा हो गया अरे क्या वाई किसके ख्यालों में ख्याया है यार आम भी पता दे हम भी याद कर लेंगे होगी को शेयर की फिल जड़ी हां तो भाई उसे विली आता वह गाउं देख लेती और हम उसे देख लेते अच्छा जी अब तुझे देख लड़की तो क्या बैस भी आना बोलेगी भाई सुनना तेरी सैटिंग हो जाए ना तो उसकी सहली से ना मेरा विजोगार करा दियो अच्छा जी मतलब गाउं बसा नहीं भिकारी पहले आ गए सुनना ये सब छोड़ ये बता तेरी बात बढ़ी कि न बढ़ी देख भाई पूछ रहा है तो साथ में चलना पड़ेगा उसके गाउं सोच ले बाई देख सुन जब भी चलना होना तो बस एक बहर बता दियो भाई हम भी साथ चलेंगे हमने कोन सा पाप क्या बाई अरे र मुझ के देखे क्या है चाचा ये रफीक मिया का मकान की तर है तर है अफी नहीं लग रहा है और तेरे पैरोको लाग रहे है और लेकिन बेटा रफीक मिया तुँ है पांच है अब किसका घर उनको बोल रफिक खान रफिक खान का घर रफिक खान है ना रफिक खान अच्छा रफिक खान लेकिन बेटा रफिक खान भी यहां तीन है अब कौन से रफिक खान अरे सारा के अबू सारा के अबू पूछ चाचा वो सारा सारा के अबू अच्छा सारा के अब कौन सी सारा के उनको बोल वह जो बुजर्ग वाले हैं ना उनकी बात कर रहे हैं हम चाचा वह बुजर्ग अचा वह बुजर्ग वाले लेकिन बेटा उनका तो इंतकाल हो गया वह तो अल्ला है धंडा पिलाओं क्या है अरे ले भाई हो गया काँ कैसे यह बच्चा बताया अरे या वह फच्पंट साल गाँ उनिो का ये रफिक चाचा का घर का जैके उदर जाके बुदर कर दाप जो लग रहा है मुझे पूरा अरे तू तु देख घर तो यही है अरे अधा तु रहे आगे ले लूं जब जाना इस घर में है तो आगे क्यों भाइब घर में जाना है मतलब अब मरबाएगा क्या भाइब बीतर ने चले गए तब कटके भाराओंगे अब तुम हसरा है भाई जो दीवार देख रहा है ना इन पर अपने पोस्ट अच्पे मिलेगा कुम सुदा के अपर फट्टू जिग्रा नाम जैसी अब आप सालेंड पर रख्यों जो करना मैं कर लोगा और हां यह अपनी अख्वों को एससे ऐससे मत करें तरी भावी बुरा बान जाएगी पूर्थ के अजया पर अप्रों कि अख्यू अब चाचा वालेकम शालाम सब खहरियत या काम है यह बैठना वह फ्रक्राइब हम कबारी हैं लेकिन देखने में तो आप बारी वाले नहीं लगते अब भाई बढ़ा चालों निकल ले अब चाशा यह आना हम लोग पड़े ल पड़े लेखे ओ तो नौकरी क्यों नहीं कर दे कहां चाचा नौकरी तो आजकल इन पॉलिटीशन के भाषनों में घूमके रहे यह आपको पता ही है यह यह बात ठीक है लेकिन मैंने तुम्हें पहले इस गावों में देखा नहीं अबे बैट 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 कबाड़ी बैट न नहीं चाचा वो मैं देख रहा था कि घर काफी अच्छा बना रखा है आपने अच्छा अच्छा हाथ वड़े एक यह है और एक वो है यह यह तो ठीक है मैं मैं कह रहा था कि कुछ और रखा है घर में कुछ मतलब इसके अलावा यह है यह कुछ है कितने की है अरे कितने की क्या तीसजार की ले लो पूरे मोड़ना में ऐसी चीज नहीं मिलेगी दिखने में तो अच्छी है ब्यूटिफुल है जी तो क्या नगाओगे बेटा चाचा इसका तो कुछ भी ले लो अरे इसके लिए तो मैं खुद बिख जाओंगा अरे चाचा इसका मतलब है दिखने में अच्छी है तो नसल की अच्छी नसल की है इसकी मां तो इससे भी ज्यादा खुम्सूरत है बिल्क तो इसके थीजार जादा निमांगे मैंने यह उसकी मां है मां किसकी मां हाँ है यह उसकी मां है यह उसकी मां है यह जाचा आप भी अरे पांच वक्त कर नमाजी में यकीन करते आप बतलब आप यह जा रहे हो कि यह उसकी मां है हाँ है अरे मैं ही तो लाया था इसे मेरे साम गोटा इसकी मुहपत को ऐसा उतारेगा कि जिंदगी में कभी इस चोखट पर कदम नहीं रखेगा चाचा तीन का टोटल कितना हुआ तीनो को मिला के पचास हजार दे तो पचास हजार तो इस वक्त हमारे पास नहीं है चाचा जी आपे काम कीजिए आप अपना फोन नमबर द यह लो बेटा नमबर नमबर की क्या सर्वत है अबू इन्हें यह तो कबाड़ी है गाउं में आते जाते रहते हैं सामान लेना हो तो घर पर आ जाएंगे बात तो सही है यह अबू की है बिना शक्करवाली चाय लीजिए ना अच्छी है चाय क्या लग रही है अच्छा पीले पीले अच्छा फिर लगेगी भाई जैसे आया थे वैसे अगर जाना है ना कप रखते और निकल ले अब यह मोहबत की चाय है मोहबत से पिएंगे मेरे हाथ की चाय अच्छी नहीं लगी नहीं नहीं अच्छी है ना यह तो पागल है इसकी शकली खराब है देखो अरे इसे तो गौव की जलेवी भी कडवी लगती है मैं मैं फी रहा हूं ना जहां पना एक पहर मगा दो नहीं बस अब चलने का समय आगे अब खाना खाके चाहिएगा नहीं यह चाय बहुत है को इधीर है जी मिलते रहना ना ठीज आप पानी की बोटों तर लेते जाओ रास्ते में काम आएगी मैं हुआ हमाँ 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 यहाँ हमाँ हमाँ अधिया हमाँ Freeman इस जोधा सिंग ने तो हमारी जमीने हड़प करके हमारे साथ वो काम कर दिया है कि इधर पड़े तो कुआ उधर पड़े तो खाई अरे ऐसे कैसे जोधा सिंग आप लोगों की जमीने हडप लेगा अरे भाई जमीनों के कागजाद आप ही लोगों के नाम पे है ना तो फिर और वह पटवारी पैसे लेके सारी जमीन जोदा सिंग के नाम पे चाहा देता है अरे आप लोग के काम कीजिए आप लोग कल यहां आ जाएए मैं आपके साथ खुच जरूँगा और हाँ आप लोग अपने जमीनों के कागजाद साथ में लेके आईएगा ठीक है ठीक है क्या शादी थी बैए ऐसी शादी हमने अपनी जिन्दगी में ने देखी खाना बैए खाने को प्रोग्राम बड़ा ही मज़ेदार था वह ठाक या मौर्ग मसालम भाए खाके मला ही आगे हमें तो पटवारी जी अगर मज़े की बाते खतम हो गई हो तो जरा काम की बात अब चाहें तो पेपर दिखा सकते हैं यह देखी यह जमीन तो इनकी है तू क्यों परशान हो रहा है अरे तेरा कुछ अपना काम है तो बता मैं करता हूं हम अरे इनका क्या है मैंने पता नहीं कितने किसानों की जमीन पैसे लेकर जोजा सिंग के नाम कर रखी है और आगे भी करूंगा समझें अरे पटवारी जी आगे का वादा अभी से क्यों कर रहें आप क्या करेगा शिकायत करेगा जिस्टे करनी एक कर तेरे जिसे सत्तर आते रोजियां आज तक मेरा कुछ नि बिगाड़ पाए और तू भी कुछ नि बिगाड़ पाए गाए यह क्या सुनेगा देखाई यह बबलू ले बाई तावु देख मैंने पतानी किसानों की जमीन पैसे लिए लग रहा है और आगे मिलेंगे नहीं मिलेंगे पूरी शूटिंग वही कर रहां का तेरी अब होई जोदा सिंग के कुट्ते घ्यान से सुन कि दो अप्षेन तेरे पास या तो इन किसानों की जमीन वापिस कर दे नहीं तो जोदा सिंके साथ जेल में जाने के लिए तेयार हो जाए आई बास समझ में आई क्या और सुनु तिवारी को कॉल कर लियो वेट कर रहा होगा तरे कॉल का अरे पटवारी एक बात और अपनी ना सही कम से कम इन की इज़्जत तो कर ले जानता है कौन है ये जी वो भगज साइंग जी सलूट मार जी सर्ट बाइया जी यही है परदान जी का बेटा देव मलिक जो पटवारी को धंकाने गया था आजकल गाव में बहुत फड़ फड़ा राई है गाड़ी लागा इसके सामने है थी सुनाए गल तू पटवारी को दमकी देखा आया है है तुझे क्या लगता है तेरे गणे पे जमीन वापस कर देंगे है या पुल्या देख रहा है इसमें तेरे जैसे घणे काटके बाद यह आज तक खबर ना है भाईया जी ठोक दो क्या इसे अभी बोल रहा हूं ना नहीं तो फिट ठोक देना मुझसे उलजमत नहीं तो यह दुश्मनी तुझे महेंगी पड़ेगी समझ माई अच्छे गुंडे महेंगे और सस्दे की बाते नहीं करते और यहां तेरे बाप का राज नहीं चल रहा है जो जब चाहे जिसकी चाहे जमीन हड़ाप लेगा हाँ बापू है दो मिलट मा रहा हूं अभी तेरी किसमत अच्छी है जल्दी में हूँ फिर मिलेंगे सोचा था प्यार से कोई रस्ता निकलाएगा लेकिन अब लगता है कि मुझे मेरा ही कोई रस्ता निकालना पड़ेगा तुम लोग यहीं रोको मैं जाकर देखता हूं है कि अच्छी तेरी कि अच्छी है कि अच्छी है अधर का रहा है तेरे अपना ताम जाम लोड निकलो यहां से आथ पैर की सलामती चाहता है तो चुपचाप निकल ले वोई बहरा है क्या चल निकल कर लोई बहरा रानके से वाल है वोई झाल झाल कर दो कर आखक ही ओर। कि आखक है? कि आखके आखकए। ऎैंग कि आखके खेंग ही खाल कि आखकाजी झाल ऐखके खाल कि आखके खर दूस झाल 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 क्या कर रही है सारा तू छोड़ ला मरता है मुझ पे आ मेरी जान जरा नस्दीक आना इतना तो एड़्जेस्स कर लेंगे हम इश्क बाजी तुमसे शकल देखी है कभी आएने में शकल जरूरत ही नहीं पड़ी कभी चलो शकल वकल को गोली मारते हैं सीधा पॉइंट पे आते हैं यह बता के चाय पीने कब आउं मैं उस दिन की चाय से निकली नहीं तेरी आशिकी अब तक माइडियर आश्की दिल से की है पेट से नहीं जो जमाल गोटे से निकल जाएगी चल फाइनल करते हैं खुले चौक में सब के सामने सीना ठोक के बोलता हूं इस आइलाव यू को ना अपने पास रख कहीं और कामा जाएगा और मुझे जादा परिशान किया ना तो पुलिस में कंप्लेंड कर दूंगी पुलिस में मतलब दुनिया भर की सारी फालतू चीज़े सीख रखी हैं तुने लेकिन प्यार करना नहीं सीखा ऐसा है कि जदा भाव अगयरा मत था और यह नख्रेव अगयरा मत दिखा मुझे क्योंकि ना कमी लड़कियों की मुझे भ इनकी ना तो कोई राह होती है ना कोई मन्सर और आज से ये डोर मैं तेरे हाथ में देता हूं तुझे कभूल करना है तो कभूल कर वरना छोड़ दे कि यह सही में तुझ से प्यार करता है कि यह बार बार बोलना पड़ेगा तुम लगों को साव सफाई करने के लिए और बाकी लोग कहां है तफरी करने के लिए नहीं रखा मैंने तुम लोगों को अरे बाओ जी क्यों सुबा सुबा रिल बना रखिये यह वसीमकी राम राम कहां रहता है तू आजकल कहां था ना तुझे के इन फालतू के जगड़ों से दूर रही हो बाओ जी अगर हम लोग इन जगड़ों से दूर रहेंगे तो इन गरीब किसानों की मदद कौन करेगा इन होने बहुत विश्वास के साथ आपको गाओं का प्रधान बनाया है अब मुसीबत में हम लोग इनके काम नहीं आएंगे तो कौन आएगा तो मुझे बनाया है ना मैं देख लूँगा जो करना है वो मैं करूँगा और तुझे इन गुंडों के साथ गुंड़ा होने की क्या जरूर थी इन कामों के लिए पढ़ाय लिखाय है क्या तुझे मैंने बाओ जी गंदे पानी से किसी की प्यास बुछती है क्या अब ओपर वाले ने कुछ समझ के मुझ में यह काबिलियत दियोगी न मैं तुझे बहस नहीं करना चाहता है इन लफणों को छोड़ अपने काम धंदे पर ध्यान दे और अपना सपना पूरा कर अच्छा जो भी है तो बिजनौर चा और पेमेंड लेकर और शराफा से जाना जी वसीम अरे कहां है वसीम सारा है सफना नहीं अब मरवाएगा क्या है जब कर दो कर दो दो प्रवाइब दो बंजा मेरी लेला मैं तुझको ये पहला थेरे लिए हूँ मैं परफेक्ट रहे ओ जाना मुझसे तू सेट रहे तुझो मेरी जाने जाना घरवाली बनेगी कुंडली में लिखा है राज योग करेगी तुझो मेरी जने जना घरवाली बनेगी कुंडली में लिखा है राज योग तरेगी बाते तेरी बक्वास है इधर तेरा लगना नहीं चास है हाँ बाते तेरी बक्वास है इधर तेरा लगना नहीं चास है तो क्यों ना ये जानी मवाली तुम कर जमेला तु हो जाना राजी बोल सरापंड तु बुलाओं या काजी होता नहीं अब तो बेट रे हो गया हूँ पहले से लेट रे तु जो मेरी जने जना घरवाली बनेगी कुंडली में लिखा है राज योग करेगी आशिक बड़ा तु बिंदास है मेरी मजरों में हुआ तु पास है आशिक बड़ा तु बिंदास है मेरी नजरों में हुआ तु पास है आघर आके ले जा तु डोले सहरा से जाके ले जाओंगा डोली मिलके मानाएंगे इदार होली करवाना इतना तु जो मेरी जने जना घरवाली बनेगी कुंदली में लिखा है राज योग करेगी तु जो मेरी जने जना घरवाली बनेगी कुंदली में लिखा है राज योग करेगी अम्मी हां अम्मी क्या हुआ यह लेटा कब आया यह तो तीन चार दिनों से यही रखा हुआ है पिर मुझे बताया क्यों नहीं अरे बेटा मेरी तो दिमाग से ही उतर गया था पर तू इतना नाराज क्यों हो रही है ऐसा क्या है इसमें अम्मी पुलिस ट्रेनिंग का अपॉइंट्मेंट लेटा है क्या अल्ला का लाग लाग शुकर है पर अम्मी करके आखरी तारीक है हमें आज ही तैयारी करनी होगी तो खाना बना ठीक है अबू मेरा अपॉइंट्मेंट्मेंट लेटा आ भाइया भाइया वो पारुग में उच्छे फिर से चेड़ा उस मोबाल चॉप वाले ने हाँ भाइया तु घर चल में आ रहा हो भी थीक है अपना ख्रयाल रखना बीटा जी अमी मिड़ी में चल्ड़ है कि वह आप तो GG कि अगे तरी हमत कैसे हो पेरी बेंट को छेड़ने कि हैं ए कोन से बेंट की बात कर रहा है अब जूत ना बोल भे अरे चल पुड़ी आजे अरे अरे फारू भाई को मार दिया रहे आए अरे फारू भाई को जनाव वो अक्रम और हमाना है कुछ बाज दरोरी है आप से मिलना चाहते हैं असलाम अलेकूं बेठी है अश्चा पर हुआ यह जातों के दो लोगों ने हमारे लड़के को मार दिया फिर गर्मा गर्मी में हमारे लोगों ने उन लोगों को मार दिया इस मामले में हमारी बिरादरी के कुछ लोग भी अंदर हुए है जनाब बस कैसे भी करके भाईजान अपने लोगों को बाहर निकल भाले है इसमें हमारी बारटी का क्या फायदा मीरा पूरकी सीट एकदम किलियर निकल रही है जनाब यह वोट अपनी तरफ करने का इससे बहतर मौका फिर हाथ नहीं लगेगा जनाब बिल्कुल सही कह रहे हैं जनाब यह हैं सब अपने वाली है हाँ बाई जान सब अपने ही है अलो जी जे खान साब बताहिए कैसे यह जनाब यक चोटा सा काम था आप हुकम कीजै खान साब आपके लिए कुछ मनण क्या जनाब आपके एस्प्रिस साब ने हमारे कुछ आदमियों को रहाwał सत्म हीरा से अच्छा तो आपसे दौर खास है कि जल से जल्द उने रिहा कर दें और एक गुजारिश है यह स्पी कहीं और ताबादला कर दीजे आप देफिकर रही है खान साब आपका गाम हो जाएगा सर एक बास समाझ में ना ffďंवर हमारे जिन लड़कों ने उस लड़के को मारा उनने तो अई भी माड डाला जिनका दोश्थ थां उन्हें सजा मिल गई लेकिन अवन लोगों को आपने रम्य हाथों पकड़ा था उनको तो छोड़ दिया और उल्टे आफ हमारे लोगों परिसान कर रहे हैं तुम मुझे कानून मा सिखाओ पुलिस अपने तौर तरीके से काम करती है समझे वैसे भी तुम लोग अपना भला चाहते हो तो यहां से निकल जाओ प का तबादला और उनके लोगों को छोड़ देना यह सोची समझी साजिश है अब हमें अपने सभी भाईयों को इखटा करके आंदोलन करना होगा तभी हमें नयाय मिल सकेगा और असली गुनेगारों को सजा मिल सकेगी वरना यह लोग यह लोग बेगुनाओ लोगों को परि सिर्फ जाठी नहीं बाकी जाती के लोग भी पहुंच रहा है महा पंचायद हो रही है यानि कि भारूत का धेर इकठा हो रहा है फूंक दो चिंगारी इलेक्शन से पहले ऐसा माहूल अल्ला की सावगात है हां लेकिन इस काम के लिए अपने आदमियों को मत लगाना जोदा सिंग को फोन करो चिंता ना करो जनाम समझ लो काम हो गया बापू बापू या है वो रिपोर्टर नदीम हां मैं मैं करता हूं फोन भाई करता हूं महा पंचायत की वीडियो बना के दे मुझे अरा दस मिंट का काम है रख ले ठीक है भाई जी मैं करता हूं बढ़ी हजिल्या बना के वीडियो बढ़ा भाई जी साथ तारिक को जाट्टों की महा पंचायत है तुझे अपने लॉंडों के साथ उसमें शामिल होना है और यह जो गया है ना सुलिमान कलंडा रिपोर्टर है इसे उड़ाना है और काम ऐसा होना चाहिए ऐसा लगए कि जट्टों ने मार दिया ठीक है भाई जी जल भाईयों अब पाणी सर से उपर चला गया है वोटों के लालची कुछ नेताओं के बहकावे में आकर बड़ी घर भी चड़ गई है इन्हें अगर अब हमने इनका जवाब नहीं दिया तो यह हमें चैन से नहीं जीने देंगे जो नेता इनका साथ दे रहे है वो भी कहन खोल कर सुन ले सोते हुए जाज को चेरना मौत को बुलाना है अगर हमने हत्यान साजिया है चन की आने वाले नस्ता भी याद रखेंगे ऐसी हालत में जब पुलिस परशासन दोनों इन्हीं का साथ दे रहे हैं तो हमें अपना बदला खेम लेना होगा खून का बदला खून चलेंगे आये जो एक इन्होंने लगाई है इन्हें उसी आपने चला डालो हराल महादे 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 कि बोल है बाइजी काम तो हो गया है लेकिन वो भीम सिंग के बेटे देव ने रिपोर्टर को मारते हुए देख लिया है कि एक काम करियो फिर जब तक मैं तुझा फोन ना करूं तो किसी को नजर मताई हो हाँ ठीक है बाइजी यह महा पंचाट में जरूर किसी साथिश को अंजान देने वाले हैं इस बुल्क की जमीन और मिट्टी पर जितना हक वो जताते हैं उतना ही हक हमारा भी हमने भी जंग आजादी में अपना हुबाहाया हमने भी अंग्रेजों की लाठिया गोलिया खाई है क्या हुआ जो हमारी तादाद कम है तारी कवाह है जब भी कौम पर कोई मुसीबत आई है जब भी एमान वालों पर कोई खत्रा मन रहाया है खैबी ताक्तों ने हमारी मदद की है खैबी ताक्तों ने हमारी मदद की है अगर वो सोच रहे हैं कि हमें डरा देंगे तो गलत फ ईन्ट का जवाब पथर से मिलेगा गॉली के जवाब पर कॉली मिलेगी अगर वो हमारे एक आतमी को मारेंगे तो हम उनकी दस्लाशे मिछा तेंगे टाटों ने महारा पंचायत में हमारे पंच्छे आतमे उको मार दिया है और वो इसी तरफ पढ़े चले आ रहे हैं निकालो अपने कच्छे दलवार और काट डालो जित्वे काट सकते हो पीछे ले तेरे को दिखाई नहीं देता क्या अरे तुनाई नहीं दे रहा क्या पीछे ले देखाई ले नपता है तो ऐसे नहीं मानेगा कर रहा है ले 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 रो करते हैं वैताह्या है जित्राब झालो अपने ले ख्बाद, प्रफ्ब देताह्या लेंग ले करे ले बाते हैं यह दयो हा ब कर दो ओक deben किल फो लो चैम किलिन को आला हुआपन! आला हुआपन! गोँआपन, गोँआपन, गोँआपन! आप लोग निकली आएंसे जाएए अपने घर जाएए कबाद गावे महापंचायत से लौटरे जार्श समुदाय के लोगों पर जालेवा हमला हुआ है सुत्रों के मताविके समले का कारण महापंचायत में एक रिपोर्टर की हत्या को मारा जा रहा है भरकिन इंसा में कई लोगों की मौत हो गई साथ कई गाड़ियों को आपके हवाले कर दिया गया पुलिस के मुताबिक इससे चिंता जानक बनी हुई है और प्रशासन किसी भी हालां से निपटने के लिए तैयार है सारा का फोन है हेलो हलो अमी कैसी है आप और यह क्या हो रहा है वहां मत पूछ बेटी यहां पर बहुत ही बुरा हाल है सब लोग अपने घर में छुपकर बैठे हैं अमी अब्बू कैसे हैं तू चिंता मत कर वो ठीक है ओके चलो आप अपना ख्याल रखना खुदा हाफिस जोधा सिंग जतना जल्दी हो सके हथियार पहुचा दो उनकी पस्ती में और अगर महर ठंडा होता दिखे तो अपने आद में लगा दो दोनों तरफ से कल सुबा तक मीडियो और सिस्टम में हाय तवबा मत जानी चाहिए समझे तुम कितनी बोड़ी तरीके से मारा है बता वो रोड़ पे वा था राइट है यह देख यह किसी का पर्सनल प्लॉट है शूट किया एसे हम आई बाइस समझ में जोधा सिंग हां यह जोधा सिंग का काम है हतियार पोचा दिये है बस्ते में कोल भी बचाना नहीं चाहिए हुआग। अग मी अग मी कर owning दो प्रहों अप्रेंगों कर दजने सीहीं कर Simon कर दों अपड़र अजय है टार है आच कर दों अल repair다 आच इसे था रसंग कर लड़र अजय है तुम हमारे आत्मी होकर भी लोगों का साथ दे रहो इन लोगों को हम इन लोगों को तकलीफ है तेश को बचाना है इन है वानों को खत्प करना होगा हम हमारे रास्ते से वचाओ वद्न हम अबेच छोप अगर ये लोग हैवान हैं तो तुम लोग कौन हो देश की फिकर करने वालों के हाथों में हत्यार पॉर्डर पैसे लगते हैं ना कि इस तरह गली और महलों में देश की तरकी अमन और शांती में होती है इस तरह गली महलों में मारकाट करने में नहीं अपना भासन बंकर और हम के लग भूब भूब के लगाना! चल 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 अंदर चल सलीम बबलू तुम खो निकलो जा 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 जब। आप लोग आपकिर आप कर दो में आप अघ attaches कर लिए आप UP लोग हमारेसाथ चलिए और दो चाह व्युकिял देख और अब अग्छा फिसे जान शारे आप अग्छा आप एक पार करें आप ना तो कि ये बहुत आप अग्छा ये भाईया जे बोलिये आ वहाम उच्छा बाड़ा चोदरी एना पिक अगाने पेर उठा रहा है स्याना ये सही मोगा है कि पठका दो चॉड़ा पुपन कर अपना इसको लेके जा अंदर को शोयब आरे तुम भी पेन के सांच के लिए चौड़ा के वाज लेक्टिया को छोड़ा जो पंकर चुड़ो मुझे चुड़ो मुझे चुड़ो मुझे जो किया भ्रो चुड़ो क्या करोई हुमे चलो चुड़ो जुड़ो ये का कर रहो तुम अपने ही लोगों के खिलाब करे हो गए हो तुम लोगों के खिलाब नहीं तुम्हारी सहेवानित के खड़ाओं मैं शरमारीजी तुम्हे धर्म के लाब ऐसे धंदे करते होई भाग ऐसे बचाः खुआ बच्छोँ खुआ बच्छोँ खुआ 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 अज यह इनके लोगों ने हमारे लोगों को का जाला है तुम वीच में मताव यह इनका देश नहीं है इन तो पाकिस्तान जले जाना चाहिए तुम लोग होते को लोगों यह कहने वाले कि उन्हें रहना यह कही और जाना ये देश जितना आप लोगों का है उतना ही उन लोगों का भी है पुलीस ने इनके लोगों को छोड़ दिया और हमारे बेकुसूर भाईयों को अंदर डालकर कुट्टे की तरा पीट रहे हैं अरे तो सिस्टम की गल्ती की सजा बिचारे ये वेगुना क्यों वुकते अरे जाये जाके देखिए जरा उन लोगों को जिन्नों ने याग वड़काई है चैन की निसो रहे अपने घरों में और एक आप लोगे बेवगूफों की तरह सरकों पे मार काट कर रहे हैं अरे समस्य तो अपनी आवाद उठाईये आवाद हतियार मत उठाईये छोड़िये हतियारों को तुम लोगे काम करो तुम लोग इधर देखो मैं उदर वसीम को देखता हूं चालो जा रहे हूँ है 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 यहान वसीम ते भाई एहान का कुछ पता लगा वो कही नहीं मिल रहा तो मतले सही सलाम अदोगा यहान मैंने भाई को बेज़ दिया है नहीं देभाई मैंने सब्चक है तूंड है कही है यहान को पुछ नहीं होगा यहान को जाके उदर देख मैं मैं अधर देखता हूं चाहँ यहान यहान! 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 इहान? इहान! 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 लिहाईडरे! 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 कर दो अ आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए निकालो इन गद्दारों को बाहर आज इनने हम छोड़ेंगे नहीं इन लोगों ने हमारे लोगों को काजर मूली की तरक काटा है और आपने इन अपने घर में पनादे रखी है निकालो बाहर लोगों कुछ हो रहा है मैं जानता हूं पर मैंने अपने होश नहीं खोई है पर यह पागलपन क्यों अरे जिन लोगों ने दंगा फसाद शुरू किया वह हिंदू मुस्लिम की शकल में गुंडे थे बदमाश थे उनका ना कोई धरम ना इमान ना इंसानियत अरे कल तक जिनके साथ उठते बैठते थे हस्ते खेलते थे आज ऐसा क्या हो गया कि हम एक दूसरे को मारने पर उतारू हो गए क्यों भूल जाते हो के इसी आग की आज में कुछ नेता अपनी रोटिया से एक रहे होंगे और हम एक दूसरे से नजर मिलाते हुए भी शर्माएंगे जाते हैं जाते हो गए भी शर्माएंगे प्रिशासन ने अभीता कर्फियों में कोई धी नहीं लिए है जगे जगे पर सुरक्षा कर्मी और पुलिस बन सेनाथ किया गया है प्रिशासन का दावा है कि कुछी दिरों में सब कुछ सामाने हो जाएगा करे की भी तो कैसे है वाखी जुदा सिंग जी आपका काम तारिफ ही काबिल है आप जैसी दबंग शक्षियत की तो पार्टी को हमेशा जरूरत रहती है अरे एलेक्शन का पूरा दारों मदार आप जैसे लोगों के कंधों पर तो है पर एक दिक्कत है कि हमारे कुछ आद्मियों को पुलिस ने गरिफतार कर रखाया उन्हें आप बाहर निकलवाओं आप चिंता ना करे अरे मिडिया वालों के लिए और आवाम के लिए कुछ लोगों को गिरफतार तो करना ही पड़ता है कुछ लोग ऐसे हैं जिना हमारी क्रतुत्तों की भनक लग गई है वो आप हम पर छोड़िए आप सिर्फ नाम बताइए एंकांटर ही करवा देते हैं क्यों खा सब बिल्कुल सही बात है उसको मार के किसी को क्या मिला है सब कत्म हो गया देवाई सब कत्म हो गया परदान जी हम आपके बेटे को गरफतार करने आएं क्यों क्या किया मेरे बेटे ने दंगा भड़काया उसने आपको पता है कितने मासुमों की जाने कहीं हैं हमरे पास सबूत है और गवा भी तीन साल तक जमानत ना मिलेगी उसको अच्छी तरह से वाकिफ है हम कि कैसे है तुम कोड़ो मैं वो हूँ जिसकी जिन्दगी उस खुदा के बंदे ने बचाई है जिसे आप गरफतार करने आएं जिन्दगी बचे गई है तो इसका फाइदा उठा लो यहां भीज में पढ़कर क्यों फिर से जान दाव पे लगा रहे हो हैं पड़ो हमें अपने ड्यू से बड़े गुनागार आप है अरे परधान जी यह फालतू का ड्रामा सुने नहीं हूं मैं आखरी बार ताकीद कर रहा हूं आपको हमारे रास्ते से हट जाओ खुदा के लिए आपने क्यों यहां से यही तो राठर चाहता है दरोगा साहब कुछ तो वफादारी करो इस व राठोड कुट्ता नहीं है आखरी बार ताकीद कर रहा हूं आपको हमारे रास्ते से हट जाओ वरना कर्फ्यू में अभी धील दी गई है पूरी तरह से खतम नहीं हुआ है देव समझने की कोशिच कर भाई राठोड तुझे फसाना चाहता है लेकिन अगर हम लोग यहां स इस समय भागे तो कानून की नजरों में हमेशा के लिए मुझरिम बन जाएंगे देव जोश से नहीं होच से कामले भाई तुम नों निकलो यह से जाओ इस ते लोग सही कह रहे हैं इस वक्त में यहां से निकलना चाहिए मा का देहन रखो हादेव तूजा सुन बिटा के यहां से अजरों निकलो यहां दीकलो यहां से निकलों एवचे जक ट्रूण वारेidenउा कानू होता वे जो ही जritis से तूज का लोग में अरूब हादीर अश। कि यह कहां ले आये तू इस वक्त इससे सही जगा नहीं मिलेगी चल अंदर चल ठीक है तो यह है तेरी सबसे अच्छी जगा कि इसको साफ कौन करेगा बबलू टेंशन मतले यार रामु का का है ना रामु का का हाँ वो किदेर है तू है ना चाहल आजाए कि यह हुआए आप्टेज। और करेंसे और गुड़ करेंसे तो कि आर राम राम सरकार बहुत खुछ हो रहोगा तु अच्छा घासा मौका खो दिया ना तुने खाप देखता है कमिस्णर बनने के और करतूते करता है ऐसी कहीं ऐसा तो ना कि तु चोदह सिंग्की जुत्ती सुंगते सुंगते यह खाकी सुंगने लगा कैसा जुलम कर रहे हो सरकार आप खाकी सुंगणे की बात कर रहे हो अरे जब से आपका दियावा चेसमा चड़ा रख है मैं तो भूल जुकाओं खाकी के होए है वहां पूरा का पूरा गाउं एक हो गया है तो गोवाला बन गया था उनके साथ कुछ कर लिया होता है गोली चला देता दो चार को बिछा देता गलती हो गई सरकार माफ कर दीजिए माफी के लिए तो बड़े लंगर खोल रखके हैं जो तु गलती करेगा और हम माफ कर देंगे क्या बताऊं सनी भाईया एक तो मीडिया उपर से गौवर्मेंट का प्रेशर बढ़ता जा रहा है और माहुल भी पहले से ज्यादा गरम हो गया तो तू गरम हो तो कहां चलेगे नाग लोग में तेरा कुसूर नहीं है राठोर जिस कुट्य को दू मिलाने के अधित पड़ जावे वह काठना भूल जावे अब तो हमें कुछ करना पड़ेगा बाप्पू अगर हमें ही सब कुछ करना है तो इसे क्यों पाल रखा हमने मुझे तो पस इं सब्सक्राइब करने में नाकाम्याब रहा करप्ट सिस्टम ने कानून की नजर में एक रेंज शूटर को हत्यारा बना दिया गरीब और पीडितों को इंसाव दिलाने के मकसद से देव एक गुम नाम संगठन बनाने में जुट गया उसके निशाने पर थे वो सफेद पोश जिनके दामन सैक्रों पुनाहों से रंगे हुए थे लेकिन कानून की नजर में वो बेदाग थे किसी को भनक तक नहीं लगी और इंसानी लहू की तिजारत करने वाले जोधा और आलम खान जैसे हैवानों के काले धंदे चौपठ होने लगे पाप की कमाई से करोणों का काला धन जमा करने वाले पापियों को देव और उसके साथियों ने अपना निशाना बनाया और इस तरह देव और उसके दोस्त एक गुम्नाम ग्रह के रूप में छाग है सुना है दंगो में जिन लोगों के नाम आये हैं कुछ सर्पेरे लॉंडे उनको ठिकाने लगा रहे हैं और वैसे भी हम बिना सेक्यूर्टी के जा रहे हैं अरे हम लोग जहां जा रहे हैं वहां सेक्यूर्टी की कोई ज़रूरत ही नहीं है अरे जैन साब ने जहां पार्ट ऐने, चुटा, डिखुट, शुटा, और आप जा। विख? आप दा जय को, याउने जो को ऐसे लापी जा जा कर्सा एक जा की वाको पाझा मै चल जेदा अरे सुष्टों कर भाई अरे बंद कर भाई तुझे नहीं इसे बोला तुम लोग जानते नहीं हो तुम लोग अच्छा नहीं कर रहे हो नेता जी हमें क्या मीडिया वाला समझाए क्या कुछ भी बोलोगे और मान लेंगे हमारे नेता जी को सरकारी खर्चे पर हेलिकॉप्टर पर गुमने का बड़ा शॉक है जड़ा पेट्रोल लाओ डालो इनके इंजन में ने मुझे माप कर दो इसा अधरो नहीं आप अधरो जड़ हमारे नहीं जड़ा तो इसा अधरो नहीं करेता हो पर इंड़ा पर पर जड़ा रहा उनके बड़ा उनके पर हो ऩर जायर पर खरत्वे पर तो पर दो मुझे कुछ मत करें सब बताता हूं सब बताता हूं मैं सारी इंफॉर्मेशन देने के लिए तयार हूं भासर देने के बाद छोड़ दोगे न मुझे नेता जी आपका भाशन पसंद आया तो ज़रूर छोड़ देंगे तिवारी और आलम खान के कहने पर दंगे भढ़काने का काम किया है और इसमें हमारा साथ जोधा सिंग उनका बेटा सनी और इंस्पेक्टर राठोड ने दिया है जोधा सिंग ने महा पंचायत में दंगा भढ़काने के लिए मुस्लिम रिपोर्टर की हत्या करवाई थी और इस काम में हम तीनों भी शामिल थे आलम खान रह्मान और जोधा सिंग राठोड के जरीए तुम और तुम्हारे दोस्तों का एंकाउंटर करवाना चाहते थे मैं क्या सोच रहा हूं भाई अपने पापा से बात करता हूं एड़ोकेट है कोई ना कोई जुगा निकाल लेंगे वो ठीक है पर मुझे क्या लगता है कि राठोर इतनी आसानी से छोड़ेगा नहीं भाई सब्सक्राइब क्या है ना ऐसे कानून से लड़ना इतना असान नहीं होता है इसके लिए प्रॉपर प्लानिंग की ज़रुत होती है और उसके लिए टाइम भी लगता है और मुझे ऐसा लगता है कि तब तक सरकार को यह ऐसा ओफिसर ज़रूर ढूंद लेगी जो सरकार के नमक का कर्द सरकार को यह अदा करेगा क्या देख रही हो अम्मी देख रही हूं जैसे जन्नत मेरे सामने खाकी वर्दी पहन कर खड़ी हो गई है हो अम्मी अम्मी अबू कहा है वो नमाज पढ़ रही है आखिर अफसर बली गई मुभारक हो जानती हो पूरे खांदान में तुप पहली पुलिस वाली हो कितना फक्र की बात है जी हाँ अब तुम यही रहोगी ना नहीं अबू मुझे गार्मेंट की तरफ से क्वार्टर म आते हैं बेटी अल्रा का शुक्र है कि प्रधान भीम सिंग का बेटा देव खुदा का फरष्टा बनकर रहन वक्त पहुंच गया हाँ बेटी और अपनी जान की परवा किये बिना उसने हमारी हफाज़त की वरना आज हम जिन्दा नहीं होते बैस अम्मी और उसका शिला उस की मदद करना आप फिक्र मत कीजिए अब्बू मैं उसे कुछ होने नहीं दूंगी नमस्ते ताउ जी नमस्ते मेरा नाम सारा खां है रफीक खान की बेटी हूं अच्छा रफीक भाई आओ आओ बैठो उन्होंने बताया था तुम्हारे बारे में कि बेटी पुलिस अफसर बनने गई है बड़ी खुशी हुई सुनके जी हां आपकी दुआ से बन गई ऑफिसर इसी डिस्ट्रिक की एसपी बन कर आए हूं बधाई हो बेटी पर ये मत बोल के हमारे दुआ से बनी है क्योंकि अगर हमारी दुआ में इतना असर होता तो आज मेरा बेटा बेकसूर होतो है भी मुझरिमों की तरह चुपता ना फिरता पता नहीं बेटा जोदा सिंग मेरे बेटे से किस जनम की दुश्मनी निकाल रहा है आप विक्र मत कीजिए सब ठीक हो जाएगा आपको तो पता होगा कि देव कहां है नहीं हम तो उसकी शकल देखन की यहां तक की हवलदार की हत्याकारों भी मेरे बेटे पर लगा रखा है अब पता नहीं किसमत में कब मिलना लखाया उसे आप मायूस मत हो ये मैं जल्द से जल्द देव को सही सलामत घर वापस लेकर आऊंगी चलती हूं अरे बेटा रुको चाही तो पीते जाओ फिर कभ चलती है ये दंगे की फाइल है जी मेंड़ों क्या है ये ये एक ही दिन में चार चार जगर देव मलिक की कंप्लेंट क्यों है मैडम उपर से ओडर था उपर से ओडर था तो कुछ भी करोगे किसी भी बेकसूर को अरेस्ट कर लोगे इतना बड़ा दंगा हो गया उसके लिए तो कुछ नहीं कर पाए यही है आप लोगों है चलो बाहर निकलो बाहर निकलो तो को हो कौन है यार अलो हां रठाओर वाई जी राम राम चोड ये बता हमारा ट्रक किसप पकड़ा भाई जी वो नई S.P.I. है उसने नागम तंग करक्या है मैं तो आप ड्युडी हो जी बिवारी का बाहना करके अच्छा हां आप जरा समाल कि रहना अच्छा हां जी राम राम भाई जी कौन है चोड़ यहार तु प्रेक बना मैडम जी ये सरकार ने फोन आपको कहे के लिए दिया हुआ है जन्ता की प्रॉब्लम सुनने के लिए पर आपने तो वेरा फोन उठाया ही नी मैं जन्ता की रक्षक हूँ जन्ता की बातें सुनती हूँ तुम जैसे गुंडों की बक्वास नहीं मैडम जी आप यहां नहीं हो जानती नहीं आप मुझे जान जाओ गया इस्ता इस्ता मैं ये भी जानती हूँ तुम फोन क्यूं कर रहे थे यहां क्यूं आए हो मैं सब जानती हूँ तुम्हारा सारा काला चिठा मेरे पास है तुम्हें 24 घंटे का वक देती हूँ थोड़ा सबर कर लेती हूँ लगता है नौकरी, हसंद नहीं आई आई आपको ऐसे भौकता है जैसे मेरी नौकरी इसके हाथ की जागीर है जैसे मुझे भीक में मिली हो अगर ये 24 सेकंड के अंदर यहां से नहीं जाता तो ले जाकर अंदर ठोक दो चल बापू चली अच्छा मैडम जी, हमें तो ऐसे भी बहुत जल्दी है चलो बाई हलो हलो मेडम जी, गुड मॉर्णिंग जिन लोगों नेता लोगों का पारान किया ता उन लड़कों का पता चल गया है कहां है वो लोग जंगल वाले रोड पे उरान अश्यों मंदिर वहां ओके, तुम लोग तयार रहो, मैं पहुँच रही हूँ जी बबलू, तुम लोग यह ध्यान रखो खुछ भी हो तो बताओ मुझे, ठीक है आता हूँ, अरे बबलू, संभाल के अरे यह लेके जाना यार, कहां आएगा इदर कहां जोर तयार इसकी, अलर्ट हाँ, हाँ जब तक मैं नहीं बोलती, तब तक सामने मत आना, ठीक है वरना वो लोग भाग जाएंगे कैसा है तू, अच्छा हूँ भया अच्छा सुन, कुछ पैसे लाएं, संभाल के रख, ज़रुद पढ़े तो और मांग लेना, यहां पूजा करने से मनते पूरी होती है, तो आयोगी अपनी मनते पूरी कराने के लिए, अच्छा ऐसा गरो, तुम लोग तर नजर रखो, मैं उधर देखते हूँ हाँ रुप जाओ, रुप जाओ, वरना गोली मार दूंगी सारा कि देव तुम कि भी कि देव मुझे नहीं पता था कि तुम हो नहीं सारा मुझे कुछ नहीं होगा तुम गैंग स्टर कैसे बन गए बना नहीं बना दिया गया देव मुझ पर भरुसा रखो अपने आपको सरेंडर कर दो मैं वादा करती हूं तुमसे तुम्हारी साथ जो नाइंसाफ ही हुई है मैं उसका सब्सक्राइब करता है यहां प्लानिंग एक आदमी करता है और जाने हजारों बेगुनाओं के चली जाती है इन गुनेगारों का ना तो कोई धर्म होता है और ना कोई मजब नहीं देव मेरी बात सुनों नहीं सारा मुझे चलना होगा सर रुकिए क्यों मैडम ने मना किया है तुम्हारी मैडम अबना को समझतिक है राठोड है मेरे नाम राठोड ज्यादा चमक मार रही है उसने उतनी ड्यूटी ने की जतने मैंने एंकाउंटर किये अड़े देव रुको कहां जा रहे हो अगर किसमत में हुआ तो फिर मिलेंगे देव रुक जाओ प्लीज नहीं अब मैंने रू सकता रुक जाओ देव पहली गोली फर्स के लिए चलानी पड़ी थी दूसरी मजबूरी में चलानी पड़ेगी जरूर चलाना सारा लेकिन इस बार गोली की सीने पर चलाना तुम्हारे प्रमोशन के लिए काम आएगी तेव प्रमोशन के बिल्ली की मौसी कब तक खैर मुनावेगी अब देख थपड का अंचाम चल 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 दी बैट जरीब चल अब शारा खान यह सब क्या हो रहा है हमने आपको यहां पर लॉइन और समालने की रिस्पॉंसिबिलिटी दी थी मगर आप क्या कर रही हैं और यह अनप्लैंट आपरेशन आपके इस ऑपरेशन की वज़े से हमारे एक जांबा सिपाई की जान चली गई है हाथ हाए मुझरिम को आपने छोड़ दिया जिस पर तीन नेताओं के अपरण का मुकदमा है सर ऑफिसर की जान इसले गई क्योंकि इसने मेरा ओडर फॉलो नहीं किया था मैं तुम्हारी बात को तब अगरी कर लेता अगर तुमने असली मुझरिम को सलाखों के पीछे बंद कर दिया होता तुम्हारा ये इनडिस्प्लिन बेहेवियर और लापरवाई की वज़े से मैं तुम्हें सस्पेंट कर रहा हूं पर सअ यूमेलीव यार देव सारा को शस्पेंट कर दिया है यार क्या क्या बात कर रहा है यार ये देख निउज में आ रहे सारा के साथ ये बिल्कुल भी अच्छे निवा यार वो हमारी वज़े से सस्पेंड हुई है अब सारा से मिलना ज़रूर ही है जोदा जिंग ने महापच्चायत में दंगा भड़काने के लिए मुस्लिम रिपूर्टर के हत्या करवाई थी देखा ये होता है तुमारे सिस्टम में राजजिंती के नाम पर नया करने वालों को जड़ से उखाड़ने का फैसला किया है हमने ये बदले की बात नहीं है बलके एक आंदोलन है तुम जानती हो बॉर्डर से आने वाले आतंगवादियों से भी जादा खतरना के ये नेता लोग कभी कभी नयाय के लिए भी हत्यार उठाने पड़ते हैं खुनी लुटेरों को माफी मिलती है इसलिए देश उन जैसे कि बिना पावर और पोधिशन की तुम्हारी सुने का कौन और अगर सुन भी लिया तो दो दिन के अंदर अंदर ये लोग जमानत पर बहार आ जाएंगे सबसे पहले तुम्हारी री जॉनिंग के बारे में पुछ सोचना पड़ेगा इतनी चल्दी ये सब होगा कैसे देव इतनी महबब तो की है ना तुमसे तुम मुझ पर भरोसा रखो तुम सिर्फ मेरे दिमाग से चलो सब ठीक हो जाएगा तुम ये पेंडराइव लो इसके अंदर सब कुछ है पर मैं तुम्हें कानून हाथ में नहीं लेने दे सकती देव कौन कमवक्त कानून को हाथ में लेन कर रहे हैं और ये बात तुम भी जानती हो हुआ हमें पता है तुम्हारा निशाना अभी भी पक्का है हमें पता है तू मेरे यार को कभी तो सुनेगा वो मेरे दिल की पुकार को दूर भले ही चला जा पर तू दिल की करीम है प्यार तिरा ना मिला कैसा मेरा नसीब है सलामत रखना सलामत रखना सलामत रखना सलामत रखना सलामत रखना हुआ हुआ है तडपती हुँ मैं हारोती हुँ मैं तीरे लिये हाँ जान भी ये मैं दे दू अभी तेरे लिये तेरे लिये चली आए इस दर्वार में पास होके दूर है जीना दुश्वार है केसी भूलू भला मैं तेरी प्यार को आए पर दूर आए जास हुआ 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 है त्टिर अग्ण्या एुआ है तिर प्यार को ग्षा था और तो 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 रहते जाए हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है यह जो बताएगा उससे कहीं जानते हैं और जो इससे पता करना है वह इतनी असानी से नहीं बताएगा हड़ी पसली तोड़ देते हैं मौश से बतर जिम्दी की बना देंगे इसकी तब यह बताएगा यही तो मैं करना नहीं चाहता जब तक जोदा सिंग और आलम खान जैसी गंदगी समाज में मौजूद हैं ऐसे मच्छर तो पैदा होते रहेंगे इन्हें मारने से कुछ नहीं बदलने वाला हां लेकिन यह जरिया ज़रूर बनेगा कंगी साफ करने का हालो अदाब जनाब अदाब कौन अजी नाम में क्या रखा है और वैसे भी हमारे मुझफर नगर में नाम से जादा काम इंपॉर्टेंट होता है कौन से काम यह सही बात पूछी आपने सुनाए अहली में हैस्पी सारा खान को सस्पेंट कर दिया गया और इसके पीछे काफ पूइंट कर दिजे देखिए यह सब मेरे हाथ में नहीं है मैं यह नहीं कर सकता अच वैसे आप एक बात बताए कि जब आप किसी को सस्पेंट करा सकते हैं तो सेरीय पाइंट कर नहीं करा सकते हैं खर चोड़िए इस बातों को आपके लिए एक डीवीडी भीजवाई है कौन से डिवीडी वो तो आप ही देखिएगा सोचेगा और फिर डिसीजन लीजेगा क्योंकि मैं दुबारा कॉल नहीं करूंगा क्याने सुथ सिवारी और आलम खान के कहने पर दंगे भड़काने का काम किया है कुछ दिनों पहले विवादों में घिरी सारा खान को वापस से न्यूक्त कर दिया गया है एसपी सारा खान के हिसाब से उनके पास कुछ ऐसे सुबूत हैं जो मीडिया में आने पर फरकम्प मत सकता है S.P. सारा खान के मुताबिक इन दंगों में बड़े-बड़े राजनीताओं और अधिकारिका भी हाथ हो सकता है अब देखना ये लिए कि गुथी कब और कैसे सुझेंगी मैं आप लोगों को कोई लेक्चर नहीं देना चाहती हूँ क्योंकि मुझे पता है कि उसका आप पर कोई खास असर पढ़ने वाला नहीं है पर मैं आप सबको एक वार्निंग जरूर देना चाहूँगी कि जब तक वर्दी में हो, तब तक वर्दी के होकर रहो पुलिस से बड़ी कोई ताकत नहीं है उन्हें ना किसी पॉलिटिशन की ज्यूती चाटने की जरूरत है और ना किसी माफिया से डरने की मैं बस आप लोगों से इतना चाहती हूँ कि कोई भी शरीफ इंसान पुलिस टेशन आने से ना डरे अरे आप खामखा डर रहे हैं हम जैसे बदनाम लोगों की राजनीती में हमेशा डिमांड रहती है समझे आप आप लोगों को जितनी राजनीती खेलनी थी खेल ली अब बची राजनीती जेल में बैठ कर खेलना अरेस्स करो इन लोगों को संब-सक्रियों यजई का इसब स्कॉल मेरा आपको बता दे स्पिय सारा खान ने 3 नेताओं गरफतार किया है सारा खान कर 13 नेताओं पर दंगों में शामिल होने का आरूफ है अब देखना यह कि इन दंगों में कौन-कौन से और नेतार मेल है that साराखान को जोधा सिंग और सनी के खलाब सुबूत मिले हैं अब हमें उनकी कोई जरूरत नहीं है उनकी गरफतारी कभी भी हो सकती है उनसे दूरी बनाये रखने में अकलमंदी है नहीं तो वो हमें भी लेव डूबेंगे त्रीपाटी जी आपने अपने पार्टी की तरफ से जोधा सिंग के बेटे सनी को उसी के खेतर से सीट देने का वादा किया है उद्वादे का क्या होगा वो हमारी मजबूरी थी इस छेत्र के लोग जोधा सिंग और उसके बेटे पर बहुत गुस्सा है ऐसे हालात में ऐसे लोगों को सीट देते हैं तो पार्टी को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा कि देखिए सनी का जीतना ना मुंकिन है कि मां कैसी है तू कहां चला गया था तू कितनी चिंता हो रही थी तेरी तुझे तेरी मां की कभी याद नहीं आती थी क्या बस कर्मा आ गया ना मैं अच्छा यह बता वाओ जी की तवित कैसी अब कमरे में चल मिले उनसे अब कैसी तवित है आपकी क्या करेगा जानके मेरी तो अपनी बता बाओ जी मैं जानता हूं कि आप उससे नराज हैं लेकिन मेरा कोई घलत इरादा नहीं था मैं तो वहाँ उन लोगों की मदद करने गया था और ये बात आप भी जानते हैं उन लोगों ने मुझे फाल तुमें पसा दिया मैंने सोचा था एक दिन तू नैशनल चैंपियन बनके मेरा सपना पूरा करेगा लेकिन सपना सपना ही रह गया बहुजी मैं आपकी सारी बाते समझ रहा हूं लेकिन जिस रस्ते पर मैं चल पड़ा हूं वहां से मेरा पीछे मुढ़ना बहुत मुश्किल है मेरे कुछ कामा दूरे रह गए हैं उन्हें पूरा करते ही मैं आप दोनों के पास वापिस आजाओंगा तब तक आप अपनी तबेत का द्यान रखें अच्छा मा नहीं जाने दूंगी तुम्हें मैं नहीं जाने दूंगी इसे नहीं सावित्री जाने दे इसे रोक मत मुझे पूरा भरोसा अपने बेटे पे यह कोई नहीं करेगा ध्यान रखपना और बोलो जोदा सिंग क्या बात है कोई बात नहीं बस ख़बर मिली थी कि इस बार आप कि एलेक्शन में सैनिक को ठीकट नहीं दे रहे हैं तुम बात समझ नहीं रहे हो जोदा सिंग हला तब पहले जैसे नहीं रहे तुम दोनों की कभी भी गिरिफतारी हो सकती है गिरिफतारी जोदा सिंखी आप भूल रहें है नेता जी आपके कैने से हमने तंगे फैलाएं और यह बात पुलीस और जनता जोन्नों को पता चल जाएगी तो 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 में धंका रहे हो आजी ना ना मैं तो बस यह कह रहा था कि राजनिती में अगर हमारे जैसों को लेकर आगबे चलोगे तो आखिर तक साथ निवाना पड़ेगा एक बात कान खोल कर सुनलो जोदा सेंग तुम मेरा कुछ नहीं विगार सकते पता है क्यों क्योंकि हम एक नेता है और तुम एक गुंडे हो हम चाहे कुछ भी करें जनता हम हमेशा अपना समर्थन नेता को ही देती है और यहीं जनता मौका आने पर तुम्हारे जैसे गुंडे को सड़क के बीचों बीच कुट्टे की तरह दोड़ा-दोड़ा कर मार देगी आज के बाद ना हम तुम्हें जानते हैं ना तुम हमें अच्छ अब क्या है कुछ निम्हें आज के बाद हमका भी मिलेंगा नहीं ना हाँ ठीक है इंपोर्टेड है मकं जैसे चलती है ठीक है पैसे लायो हाँ लायो ना यह लो अरे पैसे दियें समान दो दो अरे पैसे दियें समान दो दो यह का एं करें देव का नहीं करता नहीं करें अ चछें गोडे निकला निकला नहीं आब निकलेगा ऊपर सलीम तुझे समझाया था पहले माना नहीं थैंग पटका देख बबलू कि अ तेरी अदाएं करती है मनमानी तेरी तो अखियों की तुनाली जान ले गई चानी ताएं बाएं से धाएं थाएं सुन्दों का वाजी आएं अर तेखो इन सुसरों के दिलों को तू कैसे धड़काई मैं हूँ जमपा चमेली रती हूँ मैं अकेली धुमको पर हाँ धुमको पर धुमको पर मेरे तु है अफिदा आचा पास मेरे तु दूर क्यों खड़ा घर का भी मेरे तु ले ले पता पीछे पीछे आचा तु मेरे घर रती हूँ अकेली नहीं कोई डर मेरी नहीं है कोई सहेली मैं हुँ चमपा चमेली मैं हुँ चमपा चमेली रती हूँ मैं अकेली देदे सौका नोट मुझे तू उस पे लिखके नंबर रख लूँगी मैं उसको अपनी चोली के अंदर जो भी होगा लखी नंबर कर दूँगी मिस्कॉल उसे कल पर सास तक वेट करें वह पाना है मुझको जिसे केते सब मैं हुँ अलवेली मैं हुँ चमपा चमेली मैं हुँ चमपा चमेली रती हूँ मैं अकेली हुआ हम को पी अपना है पास गुला ले लव की बैंक में अकॉंट खुला ले सेवी नहीं तो करीद लगा दे लगता है मासूम कितना डर परसा चहरा तिरा सुआ कर ले जाओ जानम सादा को राद दिल मेरा दिया लगर जो अपना नमबर दे दूंगी मैं जान मारूंगी मैं खुद को घंजर सो टका तुमान ना समझो इसको पहे मैं हुँ चमपा चमेली मैं हुँ चमपा चमेली रती हूँ मैं अकेली मैं हुँ चमपा चमेली रती हूँ मैं अकेली चमपा चमेली रती हूँ मैं अकेली मैं है करता है रा सीनकाओ हängt करेंब ज выход वारों फिजर दिडा के सूँ ही वारों वारों थारों ंवह यारों ॰़ यारों ले हो बहुत खेल लिया इन खेलोनों से भी किसे भी किसे भी किसे तुम्हे अलग से बोलना बढ़ेगा क्या भी किसे अब चल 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 तेरी भी तो परात निकालने है आज क्या हाँ कि मैं वास कि मैं याई वाइब रुको लाष्ट इसके दम पर शेर बन रहा है तू अच्छा याद बेख रयमा jueब जय एका अाषEs हाँ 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 वघ्याटाफिस कि वाओ लुः जएर लगरा शारिव एक आयर जो धासिंग जब भी बंदो खुट आता है तो सामने वाले की जान लेता है पर आज तुझे बंदोग से न वारूँगा तुझे ऐसी मौत दूँगा कि तुम मरने के लिए तरसेगा सजी आभापू मर क्या लेको को कि मर सालेको कि दूद अबता देखे जोद्धाशिंग के खूण में किजना अब है जब झाजाओ झाढ़ो भूप लूफ। बेब बहुत खुन प्यास साले ने हमारे यहां एक कहा होत है जाट मरा तब जानी हो है जब तेरमा हो जा गाउं में सब भीम सिंग की अउलाद करता है साले यह तो किसी नौ मर्द की अउलाद है साला एक में गिल गया साला पटा गया साला बहुत उचला था पाप्पू अब यह तो फिरूष यार हार काले में ऑफ हः हुआ है मेरे पाप्पो गमारा है इस जानी सही गण नीचे कर नहीं तो मैं गोली चलादूँगी आखरी बार बोल रियों गन नीचे कर सनी, मार तेरा कुछ नी बिगार सकती है सनी, गन नीचे कर मार सनी आखरी बार बोल रहे हूं, गन नीचे कर सनी, मार बापो, बापो देव देव यह मुझसे क्या हो गया अब जो होना था वो तो हो गया सारा तुम्हें कुछ नहीं होगा कॉल अबिलेंस जब जब गांधी और भगत सिंग के बलिदानों को छिंजोड होगी तब तब देव जैसे युवा जन्म लेते रहेंगे जो समाज में फैली बुराईयों के खिलाफ जंग लड़ते रहेंगे वक्त और सियासत उन्हें मुझरिम बना देती है आज हमें ये महसूस नहीं है दर्द किसी की यादों का क्यों आज भी हम खामोश खड़े हैं देखने खेल दंगों का इंसानियत को मार कर धर्म को बढ़ाने चले हैं हम पर ना देखा उन आखों को जिनकी पलकों पर चाय घम फिर क्यों नफरत की आग में जुलसते हिंदू और मुसल्मान है कौन सी वो ताकत वाले लोग जो भटका कर दंगे करवाते हैं खामोश नहीं है हिंदुस्तान कर दंगे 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 झाल झाल